इनको पेट में पिछले दो ड़ाई साल से प्रोलम रहती थी, तो हमने चेक करवाया, तो हरनिया बताया, सरजरी में भी कोई प्रैसानी मेरी मा को नहीं हुई, और उसके दो-तिन गंटे बाद इनोंने सरजरी के बाद, मेरी मा को मुमेंट करवाया, चलाया, वासरूम गई ये और उसके बाद फिर खाना पिना देना शुरू कर दिया, और कोई दिक्त किसी तरह की नहीं हुई, अब ये गपते बाद दिखाने के लिए आये हैं, इनको कोई तकलीफ नहीं है, ये अगले दिन से, शेम डे से चलना फिरना शुरू कर दिया था, मेरी माँ को इनको प्रूला देवी है, इनको पेट में पिछले दो-डाई साल से प्रॉलम रहते थी, तो हमने चेक करवाया, तो हरनिया बताया, फिर सार को, हम मैंने दुझरे डोक्टर से पता किया, तो नहीं पोला के डोक्टर चिराग ठकर को दिखाईए, बहुत बढ़ तो नहीं ने पूरा चेक किया, सब रिपोर्ट्स देखी तो बोला के इनको सर्जरी सजेस्ट किया, कि सर्जरी करवाना पड़ेगा, और कोई प्रॉलम नी होगी सर्जरी के बाद से, फिर हमने ये सर के साथ बातचीत करके सर्जरी को प्लान किया, और कल सुबह हम लोग प्रॉलम गई है, और उसके बाद फिर खाना पिना देना शुरू कर दिया, और कोई दिक्कत किसी तरह की नहीं हुई, और आज सर ने आके बड़े अच्छे से, मैं परस्नली बोलना चाहूँगा, कि सर ने हमें खूब टाइम दिया, पूरे मेरे साटिसफेक्शन करवाया, जिदनी मेरी क्वायरी थी ना, उससे ज्यादा मेरे को चीजें बताई कि आप ऐसा करवाये, यह दिक्कत, वालब यह कहीं है कि तम फुली सैटिसफाई किया, और बहुत बढ़िया से ट्रीट किया, जैसे घरवालों को करते हैं, उस तरह से ट्रीट किया, और बहुत ही अच भींड़ी ना, जैसे बस्काइब किया, और कल से खाना फिरह सब चल दाता, कोई दिकनी मूमेंट सब कर रहे हैं, और बहुत बढ़िया है मेरी माँ, और बहुत अच्छे से है, और वम अतो बहुत ही अच्छा एक्स्त्रीएं से तहिं से लिगा की बहुत ही बढ़िया द्र वोज को रहे मिसे बजलाया, बोट अच्छा हाँ मेरी मा पुला देवी का अपरेशन करवाया अमने पिछले हप्ते करवाया सखसे खरनेया का अपरेशन अभी एगपते बाद जिखाने के लिए आये हैं इनको कोई तकलीफ नहीं है, ये अगले दिन से सेम डे से चलना पिटना सुरू कर दिया था और घर पर जाके भी दोने जैसे सर ने बिताया था खान पान में कोई प्रेश ली था अपने हजाब से खा पी रहते, चल पी रहते, पूं पीर रहते और कोई प्रेशानी नहीं है और अच्छी तरह ही अभी वल्लव उनको अच्छा लग रहा है, सब चीजें कोई थीकत प्रेशानी नहीं गोई और बहुत बढ़िया रहा हमारा ये एक्स्पिरेंस अब के साथ सर ने इसस तरह दे बताया और अभी कोई प्रॉबलम नहीं है बस दस्ट सर गोई को दिखाने एक वी के बाद आये हैं कि फ्रदर क्या गाइड करें बाकी बहुत अच्छा है थैंक्टू डॉक्टर ठक्कर शर ने अभी बहुत अच्छे से ट्रीट किया बढ़िया हिलाज में रहा है अगया नहीं प्रॉबलम नहीं है आप